नमस्कार दोस्तों, सबको खुश रखना हमारे बस में नहीं है, लेकिन हमारी वजह से किसी को दुख ना पहुंचे ये बिल्कुल हमारे वश में है। नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं आपके राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज आपका यानी कि 18 अगस्त दिन गुरुवार कैसा रहने वाला है, आपको आने वाले समय में किन किन चीज़ों से सावधान रहना होगा और आज आपको आने वाले समय में कौन कौन सी बड़ी बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आज आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहने वाला है, आपका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा और आपका प्रेम संबंध कैसा रहने वाला है और इसके साथ ही साथ आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताने वाले हैं। अगर दोस्तों आप भी अपनी राशि जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों, आज गुरुवार है, साईनाथ महाराज का दिन है। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से ओम साईनाथ महाराज ज़रूर लिखिएगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक करके और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेलेक्ट ज़रूर करिएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आज के पंचांग के बारे में। आज का पंचांग है 18 अगस्त 2022 दिन गुरुवार। आज की तिथि है सप्तमी। आज का नक्षत्र है भरणी नक्षत्र। पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। दोस्तों, आज सूर्यदेव उदय होने वाले हैं सुबह पाँच बजकर इक्यावन मिनट पर और सूर्यदेव अस्त होंगे शाम छः बजकर अट्ठावन मिनट तक। दोस्तों, आज का शुभ समय है सुबह दस बजकर चौदह मिनट से सुबह ग्यारह बज के छः मिनट तक रहने वाला है। अगर दोस्तों आप कोई शुभ काम करना चाहते हैं तो इसी समय करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय है दोपहर तीन बज के अट्ठाईस मिनट से शाम छः बजकर बीस मिनट तक। दोस्तों, आज आपका लकी नंबर है छः और लकी कलर है भूरा और सिलेटी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपके राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज शिक्षक वर्ग को एक नई खुशखबरी मिलने वाली है। कई दिनों से आपको जिस क्षण का इंतज़ार था, समझ लीजिए कि वो पल अब आने ही वाला है जो आपकी कामयाबी को और आगे बढ़ा देगा। दोस्तों, और आपको बता देते हैं कि आपको एक चीज़ सावधान रखनी होगी कि ज़्यादा उत्तेजना होके या फिर उत्तेजित होकर आपको किसी गलत काम में हाथ नहीं डालना है और आपको अपने दम पर कार्य करना चाहिए। दोस्तों, आप जो भी कार्य करते हैं उसका फ़ायदा आपको अवश्य ही मिलने वाला है। और दोस्तों, आने वाले दिनों को लेकर के आप कुछ भ्रम की स्थिति में रह सकते हैं। यदि कोई काम आपको असंभव लग रहा हो तो आपको उस काम को छोड़ देना चाहिए। हम ये नहीं कहते कि आपको हानि नहीं होगी, लेकिन दोस्तों आपको थोड़ा संभल कर रहने की आवश्यकता है। मन में थोड़ी असमंजस की स्थिति बनी रहेगी।
आप कुछ नए लोगों से मिल सकते हैं या फिर कुछ नए मित्र बना सकते हैं। और दोस्तों, आपको अपने मित्रों से बातचीत अवश्य करनी चाहिए, लेकिन अपनी मन की बात ना बताएं। और दोस्तों, आपको बता देते हैं कि आपके धन राशिफल में क्या बड़े बदलाव हुए हैं। आपको किसी करीबी की अप्रत्याशित बीमारी और जीवन में आया परिवर्तन आपको चिंतित कर सकता है। अचानक से नए लोगों से मिलने का मौका मिलेगा और इसके साथ ही धन अर्जित की संभावना भी बन रही है। और दोस्तों, जो भी करना हो आपको आज के दिन ही करिएगा, क्योंकि ये वक्त फिर वापस बिल्कुल भी नहीं आता है। कार्यालय के क्षेत्र में आपको उद्योग में जो आपने अपनी पहचान बनाई है वो आपके भविष्य को सुरक्षित करती हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों, इससे आपके आय में भी वृद्धि होगी और आपका भविष्य भी सुरक्षित स्थान पर पहुंच जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि आज आप सकारात्मक विचारों से भरे हुए हैं, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों, समय के साथ में आपको अपने विचारों में बदलाव लाने की आवश्यकता है। इससे आपका दृष्टिकोण व्यापक होगा और समझ का दायरा भी बढ़ने वाला है एवं व्यक्तित्व में निखार भी आने वाला है और दोस्तों, दिमाग भी विकसित हो जाएगा। इसके साथ ही आपका कोई दोस्त आपसे आज बड़ी रकम उधार मांग सकता है। अगर आप उनको ये रकम दे देते हैं तो आप आर्थिक तंगी में आ सकते हैं। दोस्तों, परिवार के सदस्य के साथ में कुछ आराम के पल बिताएं। और दोस्तों, आसमान ज़्यादा उजला नज़र आएगा, फूलों में ज़्यादा रंग दिखने वाले हैं और आपके आसपास सब कुछ चमक उठेगा। इसके साथ ही दोस्तों, आपको बता दें कि आपके मार्केटिंग संबंधित क्षेत्र के बारे में अगर बात करें तो आपको उसमें लाभदायक स्थितियां बन रही हैं। यदि आप कोई व्यापार शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये आपके लिए बेहतर रहने वाला है। और दोस्तों, आपको बता दें कि यदि कोई चिंतित किसी चीज़ को लेकर के अगर आप चिंतित हैं तो ज़्यादा चिंतित मत होइए। जो काम आपने किया है वो ज़रूर पूरा होगा, इस विश्वास के साथ में आगे बढ़ते रहिए। और दोस्तों, आपको बता दें कि आपको कुछ चीज़ों को लेकर सावधान रहना चाहिए। जो लोग आपका फ़ायदा उठाते हैं इनसे सावधान रहें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। दोस्तों, जो लोग बीते बीते हुए समय में रहते हैं उनको अब आगे निकलने की आवश्यकता होगी। नए लोगों के साथ में नया समय बिताइए और नई यादें बनाइए, ये आपके लिए अच्छा रहेगा और मन को प्रसन्नता भी देगा। और दोस्तों, परिवार संबंधित झगड़ों को मिटाने की कोशिश आपके द्वारा इस समय हो सकती है। इसके साथ ही दोस्तों, आपके लिए जो समय होगा, आपको बता दें कि इस समय किसी वरिष्ठ व्यक्ति के साथ में आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, लाभदायक रहेगा। इसलिए दोस्तों, इस समय उनकी किसी भी बात को, किसी भी बात की अवहेलना ना करें। महिलाओं के लिए ये जो दिन होगा वो उत्तम और लाभदायक दिन रहने वाला है। हर परिस्थिति में आपको हिम्मत करने की, साहस करने की कोशिश करनी चाहिए।
दोस्तों, आपको बता दें कि साथ ही कभी-कभी कुछ संबंधियों के प्रति नकारात्मक विचार भी आपके मन में आ सकते हैं और ये लाजमी भी है। दोस्तों, चतुरता से आप अपनी सभी परेशानियों का हल कर लेंगे। हर तरह से जीत आपकी ही होगी और इससे आपकी संस्था को लाभ मिलने वाला है। दोस्तों, आपको बता दें कि आपका प्रेम संबंध और पारिवारिक जीवन कैसा रहने वाला है, बता देते हैं। दोस्तों, प्रेम संबंध मधुर रहने वाला है, समय अनुकूल है, इसलिए आप अपने लवमेट के साथ में बाहर भी कहीं जा सकते हैं। रिलेशनशिप में आ रहे उतार चढ़ाव की वजह से नकारात्मक विचार आपके मन में घिर रहे हैं। इस समय आपको हल्के फुल्के मनोरंजन कर लेना चाहिए। ये दोस्तों, आज का दिन प्रेम और अपने साथी के साथ में हंसी मजाक करने का समय है, ये आपके लिए बेहतर रहने वाला है। दोस्तों, आपको आप अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव करने की आवश्यकता है। थोड़ा सा आप जल्दी उठा कीजिए, योगा कीजिए, व्यायाम कीजिए, ये आपके लिए बेहतर रहेगा। दोस्तों, आखिरी समय तक आपका प्रेम बन सकेगा और आपको आग से थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता है, क्योंकि दोस्तों दुर्घटना होने की संभावना बन रही है। संकेत तो ये भी है कि आपको आगे जा कर के बता दें, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में काम करने वाले लोगों को थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है, क्योंकि ऊपर नीचे अगर आप कार्य करते हैं तो सीढ़ियों से गिरने की दुर्घटना हो सकती है। दोस्तों, बता दें कि जिसकी वजह से आपको काफ़ी तकलीफ रह सकती है। आर्थिक तंगी से भी आपका सामना हो सकता है। अपने आसपास का वातावरण आपको सकारात्मक नजर आएगा, जिस कारण आप भी पॉजिटिव महसूस करने वाले हैं। और दोस्तों, इसके साथ ही आपको बता देते हैं, संतान वर्ग की तरफ से कोई बड़ी खुशखबरी आज मिलने की आशंका बन रही है, जो आपके लिए काफ़ी बेहतर रहने वाली है। दोस्तों, स्वास्थ्य को लेकर बात करते हैं तो स्वास्थ्य आज आपका ठीक रहेगा। थोड़ी सी मौसम बदलने के कारण सर्दी जुकाम हो सकती है, इसलिए आपको ठंडी चीज़ों से सेवन करने से थोड़ा दूर रहना चाहिए। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि आज का राशिफल आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण, राधे राधे दोस्तों, जन्माष्टमी की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं।